हेलो फ्रेंस आज हम बात करने वाले हैं फ्रूट्स नेम के बारे में हिंदी और इंग्लिस में तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं ये है केला केला को इंग्लिस में बनाना कहते हैं बनाना मीन्स केला और ये है अम्रूद अम्रूद को इंग्लिस में ग्वावा कहते हैं ग्वावा मीन्स अम्रूद और ये है पपीता पपीता को इंग्लिस में पपाया कहते हैं पपाया मीन्स पपीता और ये है अनार अनार को इंग्लिस में पोमो ग्रेनेट कहते हैं पोमो ग्रेनेट मीन्स अनार और ये है संत्रा संत्रा को इंग्लिस में ओरेंज गहते हैं ओरेंज मीन्स संत्रा और ये है अंगूर अंगूर को इंग्लिस में ग्रैप्स कहते हैं Graps means अंगूर और ये है आम सबका फेवरेट आम तो आम को इंग्लिस में मैंगो कहते हैं मैंगो means आम और ये है सेब सेब को इंग्लिस में एपल कहते हैं एपल means सेब और ये है मौसमी मौसमी को इंग्लिस में स्वीट लाइम कहते हैं स्वीट लाइम means मौसमी ये है आडू आडू को इंग्लिस में हम पीच कहते हैं और नेक्टरिन कहते हैं पीच और नेक्टरिन दोनों ही कह सकते हैं ये है चेरी चेरी को इंग्लिस में cherry ही कहते हैं cherry means cherry और यह है kiwi kiwi को एंगलिस में kiwi ही कहते है kiwi means kiwi और यह है bear bear को एंगलिस में जुजूबय कहते हैं जुजूबय means bear और ये है नारियल नारियल को इंग्लिस में कोकोनेट कहते हैं कोकोनेट मेंज नारियल और ये है अंजीर अंजीर को इंग्लिस में फिक कहते हैं फिक मेंज अंजीर और ये है सरीफा सरीफा को इंग्लिस में कश्टर्ड एपल बोलते हैं कश्टर्ड एपल मीन्स सरीफा और ये है जामुन जामुन को इंग्लिस में जमबोलन प्लम जावा प्लम या ब्लैक प्लम भी कहते हैं आप लोग इसमें से कुछ भी कह सकते हैं और ये है चीकू चीको को इंग्लिस में सपोडिला और सपोटा कहते हैं सपोडिला सपोटा में से आप कुछ भी कह सकते हैं और ये है आलू बुखारा आलू बुखारा को इंग्लिस में प्लम बोलते हैं प्लम मीन्स आलू बुखारा और ये है कराउंदा कराउंदा को इंग्लिस में क्रेन बेरी बोलते हैं क्रेन बेरी मीन्स कराउंदा और ये है खुबानी खुबानी को इंग्लिस में हम एप्रिकोट बोलते हैं एप्रिकोट मीन्स खुबानी और ये है एवोकाडो एवोकाडो को इंग्लिस में एवोकाडो ही बोलते हैं और ये है निल बदरी निल बदरी को इंग्लिस में हम ब्लूबेरी बोलते हैं ब्लूबेरी मीज निल बदरी और ये है क्रश्न बदरी क्रश्न बदरी को इंग्लिस में हम ब्लैक बेरी बोलते हैं Blackberry means Krishnan Badri और ये हैं सहतूत सहतूत को इंगलिस में मलबेरी कहते हैं मलबेरी means सहतूत और ये है तर्बूज तर्बूज को इंगलिस में हम Watermelon बोलते हैं Watermelon means तर्बूज और ये है खर्बूजा खर्बूजा को इंगलिस में Musk Melon या Honey Dew बोलते हैं Musk Melon और Honey Dew means खर्बूजा ये है नासपाती नासपाती को इंगलिस में हम Pear बोलते हैं Pear means नासपाती और ये है अनानास अनानास को इंगलिस में हम पाइनेपल बोलते हैं पाइनेपल मेंज अनानास, और ये है आमला, आमला को इंग्लिज में हम गुसबेरी बोलते हैं, गुसबेरी मेंज आमला, और ये है रसपरी, रस्परी को इंग्लिस में हम रस्प बेरी बोलते हैं रस्प बेरी मिन्स रस्परी और ये है स्ट्रोबेरी स्ट्रोबेरी को इंग्लिस में हम स्ट्रोबेरी ही बोलते हैं और ये है काजु सेब काजु सेब को इंग्लिस में हम केजिव एपल बोलते हैं केजिव, एपल मीन्स काजु सेब, और ये हैं खजूर, खजूर को इंग्लिस में हम डेट्स बोलते हैं, डेट्स मीन्स खजूर, और ये है डूरियन, डूरियन को इंग्लिस में हम डूरियन ही बोलते हैं, और ये है पिताया पिताया को इंगलिस में हम ड्रेगन फ्रूट बोलते हैं ड्रेगन फ्रूट मीन्स पिताया और ये है लोंगन लोंगन को इंगलिस में हम लोंगन ही बोलते हैं और ये है कोकम कोकम को इंग्लिस में हम मैंगोस्टिन बोलते हैं मैंगोस्टिन मीन्स कोकम और ये है जैतून जैतून को इंग्लिस में हम अल्यू बोलते हैं अल्यू मीन्स जैतून और ये है तेन दूफल पैसिमौन मेंस तेंदू फल, और ये है चकोतरा, चकोतरा को ин्ग्लिस में हम पोमेलो और ग्रैब फ्रूट बोलते हैं, पोमेलो या फिर ग्रैब फ्रूट मेंस चकोतरा, और ये है क्रशना फल क्रशना फल को इंगलिस में हम पैसन फ्रूट बोलते हैं पैसन फ्रूट मींज क्रशना फल और ये है गन्ना गन्ना को इंगलिस में हम सुगर कैन बोलते हैं सुगर कैन मींज गन्ना और ये है लीची लीची को इंग्लिस में हम लीची ही बोलते हैं लीची means लीची और ये है नीम्बू नीम्बू को इंग्लिस में हम लेमन या फिर लाइम बोलते हैं और ये है इमली इमली को इंग्लिस में हम टेमा रिंड बोलते हैं टेमा रिंड means इमली और ये है सिंगहाडा सिंगहाडा को इंगलिस में हम वाटर चेसनेट बोलते हैं वाटर चेसनेट मेंस सिंगहाडा और ये है बेल बेल को इंगलिस में हम बेंगाल क्वेंस या फिर वुड एपल बोलते हैं दोनों में से आप कुछ भी बोल सकते हैं और ये है ताड गोला इसे हम इंग्लिस में आइस एपल बोलते हैं और पोल्मायरा फ्रूट भी बोलते हैं आइस एपल और पोल्मायरा फ्रूट और ये है तमार रिलो तमार रिलो को इंग्लिस में तमार रिलो ही बोलते हैं और ये है Falsave, Falsave को इंग्लिस में हम Black Current बोलते हैं, Black Current means Falsave और ये है Malsari या Bakul, इसे हम इंग्लिस में Mimosops Elengi बोलते हैं, Mimosops Elengi means Malsari या फिर Bakul ये है Hand of Buddha Fall, इसे हम इंग्लिस में Buddha's Hand बोलते हैं, Buddha's Hand means Buddha Fall और ये है Tartfall, Tartfall को इंग्लिस में हम Palm Fruit बोलते हैं, Palm Fruit means Tartfall और ये है Locartfall, Locartfall को इंग्लिस में हम Locart Fruit बोलते हैं, Locart Fruit means Locartfall और ये है Kinnu, Kinnu को इंग्लिस में हम Mandarin बोलते हैं, Mandarin means Kinnu और ये है Guler, Guler को इंग्लिस में हम Psychomorphic बोलते हैं, Psychomorphic means Guler और ये है सूरी नाम Cherry, सूरी नाम Cherry को इंग्लिस में सूरी नाम Cherry ही कहते हैं और ये है Sithara Sab, Sithara Sab को इंग्लिस में हम Star Apple बोलते हैं, Star Apple means Sithara Sab और ये है Bilimbi, Bilimbi को इंग्लिस में हम Bilimbi और Tree Sorrel बोलते हैं, Bilimbi और Tree Sorrel में से आप कुछ भी बोल सकते हैं और ये है साथ सुमा, साथ सुमा को इंग्लिस में हम साथ सुमा ही बोलते हैं और ये है सलक, सलक को इंग्लिस में हम सलक ही बोलते हैं और यह है पाइन बेरी, पाइन बेरी को इंगलिस में हम पाइन बेरी ही बोलते हैं और यह है नैंस, नैंस को इंगलिस में हम नैंस ही बोलते हैं और यह है चमत कारिफल, चमत कारिफल को इंगलिस में हम मिरेकल फुरूट बोलते हैं मिरेकल फ्रूट मींज चमतकारी फल और ये है जबूटिक काबा जबूटिक काबा को इंगलिस में हम जबूटिक काबा ही बोलते हैं और ये है हकल बेरी हकल बेरी को इंगलिस में हम हकल बेरी ही बोलते हैं और ये है हनी बेरी हनी बेरी को इंगलिस में हम हनी बेरी ही कहते हैं और ये है गोजी बेरी गोजी बेरी को इंगलिस में गोजी बेरी ही कहते हैं और ये है फे जोवा फे जोवा को इंग्लिस में हम फे जोवा ही बोलते हैं और ये है जारबर जारबर को इंग्लिस में हम डेमसन बोलते हैं डेमसन मीन्स जारबर और ये है क्लावड बेरी Cloudberry को इंगलिस में हम Cloudberry ही बोलते हैं और ये है भिचुफल या फिर सादुफल इसे हम इंगलिस में Monk Fruit बोलते हैं Monk Fruit means भिचुफल या फिर सादुफल और ये है Elderberry Elderberry को इंगलिस में Elderberry ही बोलते हैं और ये है malta, malta को इंग्लिस में हम malta fruit बोलते हैं, malta fruit means malta, और ये है falsa, falsa को इंग्लिस में हम falsa ही बोलते हैं, और ये है लैंक्सेट फल लैंक्सेट फल को इंग्लिस में हम लैंक्सेट फ्रूट बोलते हैं लैंक्सेट फ्रूट मींस लैंक्सेट फल और ये है अखरोट अखरोट को इंग्लिस में हम वालनेट बोलते हैं वालनेट मींस अखरोट और ये है पीला आलू बुखारा इससे हम इंगलिस में मिराबेल प्लम या फिर यलो प्लम बोलते हैं और ये है मोरडी केश्टिला मोरडी केश्टिला को इंगलिस में हम मोरडी केश्टिला ही बोलते हैं और इसको रूबस ग्लोकस भी बोलते हैं यह है medium fall medium fall को इंग्लिस में हम medium fruit बोलते हैं medium fruit means medium fall और यह है melon pear melon pear को इंग्लिस में हम melon pear या फिर pepino बोलते हैं और ये है हर फरावरी हर फरावरी को इंगलिस में हम स्टार गोज बेरी बोलते हैं स्टार गोज बेरी मेंज हर फरावरी और ये है कमरक कमरक को इंगलिस में हम स्टार फ्रूट्स बोलते हैं स्टार फ्रूट्स मेंज कमरक और ये है कोको डी मेरो कोकोडी मेरो को इंगलिस में हम कोकोडी मेर बोलते हैं और ये है कट हल कट हल को इंगलिस में हम जैक फ्रूट बोलते हैं जैक फ्रूट मेंस कट हल और ये है नेरफडस नेरफडस को इंगलिस में हम ब्रेड फ्रूट बोलते हैं ब्रेड फ्रूट मीन्स नीर फड़स ये है कुदमपुली कुदमपुली को इंगलिस में हम माला बार टेमरिंड और गैमबुज फ्रूट बोलते हैं माला बार टेमरिंड और गैमबुज फ्रूट मीन्स कुदमपुली और ये है कांटेदार नासपती इसे हम इंगलिस में पिकली पियर बोलते हैं पिकली पियर और केक्टस पियर मीन्स काटेदार नास पाती और ये है जम रूल फल जम रूल फल को इंगलिस में हम बेल फ्रूट और रोज एपल बोलते हैं बेल फ्रूट और रोज एपल मीन्स जम रूल फल और ये है स्रीफल स्रीफल को इंग्लिस में हम कुइंस फ्रूट बोलते हैं कुइंस फ्रूट मींज स्रीफल और ये है लाल केला लाल केला को इंग्लिस में हम रेड बनाना बोलते हैं रेड बनाना मींज लाल केला और ये है कदंब फल कदंब फल को इंगलिस में हम कदंबा फ्रूट बोलते हैं कदंबा फ्रूट मींस कदंब फल और ये है हरा सेब हरा सेब को इंगलिस में हम ग्रीन एपल बोलते हैं ग्रीन एपल मींस हरा सेब और ये है हनुमान फल हनुमान फल को इंगलिस में हम source of fruit बोलते हैं source of fruit means हनुमान फल और ये है मकोई मकोई को इंगलिस में हम black night set बोलते हैं black night set means मकोई और ये है जंगल जलेबी जंगल जलेबी को इंगलिस में हम मद्रास थोर्न बोलते हैं मद्राज थोर्ण मीन्स जंगल जलेबी और ये है बढ़हल बढ़हल को इंगलिस में हम लकूचा फ्रूट बोलते हैं लकूचा फ्रूट मीन्स बढ़हल और ये है सकरकंद सकरकंद को इंगलिस में हम स्वेट पटेटो बोलते हैं स्विट पटेटो में सकरकंद आमको इंगलिस में क्या कहते हैं ये आप बताईए यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए अब हम आपको मिलते हैं अगले वीडियो में